चैत्र नवरात्र की शुरुआत हो चुकी है और आज दूसरा दिन है और इस वक्त हम यूपी बिहार सीमा पर स्थित मां मदनपुर देवी मंदिर पर हैं। सुबह से ही जो है भक्तों का तांता लगा हुआ है। लगातार भक्त जो है मंदिरों पर पहुंच रहे हैं, मां की पूजा अर्चना कर रहे हैं और अपनी मुरादें जो है मां से पूरी करने की के लिए विशेष पूजा अर्चना कर रहे हैं। इस मंदिर का क्या इतिहास है, इस मंदिर की क्या कहानी है मदनपुर देवी मंदिर को लेकर के, इस पर आज खास बातचीत करने के लिए हमारे साथ पंडित मनोज तिवारी मौजूद हैं। उनसे बात करेंगे मंदिर का क्या इतिहास है, किस तरीके से, और आज माँ का दूसरा रूप किस रूप में है, क्या क्या बताना चाहेंगे।
सबसे पहले <clears throat> यहाँ इस जगह पर इससे भी घना जंगल था। तो आपको पता है कि जंगल में स्त्रियों का झुंड, पुरुषों का झुंड आता है साग के लिए, लकड़ी के लिए, हेन तेन बहुत सामान जंगल से मतलब आसपास के लोग ले जाते हैं। तो लड़कियों का झुंड था, तो और लड़की आ गई जंगल में, दो का साथ छूट गया, यानी कि दो पीछे रह गई। तो दोनों लड़की अब सोची कि हम लोग जंगल में जाएंगे तो इस समय से बहुत समय लगेगा और ये से माने खोट करके हम लोग साग उग लेकर के आ जाएंगे। जैसे वो लोग लड़की जंगल में प्रवेश की तो माँ अपने बाल को बिखेर करके रास्ते में बैठी थी। माँ जब दोनों बच्ची को देखी तो बुलाई, इधर आओ। दोनों बच्ची आई। माँ बोली कि देखो हमारे सिर में जू हो गए हैं, इसको तुम लोग निकालो। दोनों लड़की जू नि, ढील निकालने लगे, निकालते निकालते शाम हो गया। जब शाम हो गया तो दोनों लड़की माँ से बोली, हम लोग घर जाएंगे तो हम लोग का डांट सुनना पड़ेगा, बोली सुनना पड़ेगा, कैसे क्या होगा। माँ बोली घबराओ मत, देखो वहाँ साग रखा है, जिसको जितना इच्छा करे अपने इच्छा के अनुसार तुम दोनों बांध लो। दोनों लड़की अपने इच्छा के अनुसार साग को गठरी बांध करके, और माँ आगे आगे हुई और दोनों बच्ची पीछे पीछे माँ लेकर के जाने लगी। जब गांव दिखाई देने लगा तो माँ बोली, वही तुम लोग का गांव दिखाई दे रहा है, तुम लोग जाओ। जैसे वो लोग आठ दस डेग आगे बढ़ी दोनों बच्ची, माँ बोली कि अरे कुछ मांग लो, कुछ मांगना है तो मांग लो। वो नहीं पहचानती थी कि ये माँ है। दोनों लड़की घूम करके आई, दोनों लड़की कुंवारी थी, शादी विवाह नहीं हुआ था। दोनों लड़की माँ से हंसते हंसते बोली, हम लोग का एक एक पुत्र चाहिए। माँ बोली जाओ, ये मस्त ऐसा ही होगा। दोनों लड़की घर गई। घर जाने के बाद जब कुछ दिन बीता तो शरीर भारी होने लगा। घर के लोग बोलने लगे कि अरे ये तो गड्ढा में गिर चुकी है, ये समाज लायक नहीं है। दोनों बच्ची को वो लोग अपमान करते थे, मान मर्यादा नहीं रहता था घर में। समय पूर्ण होने के बाद दोनों का शरीर से एक एक पुत्र पैदा हुआ।
तो दोनों घर का आदमी अपना प्रतिष्ठा को बचाने के लिए दोनों बच्चे को ला करके जंगल में छोड़ दिए। माँ घूमते घूमते दोनों बच्चे को पा गई, ला करके पोसने पालने लगी। <clears throat> जब लोग कुछ बड़े हुए तो एक का नाम रहसु गुरु और एक का नाम भीमा गुरु रखी। जब वो लोग और कुछ बड़े हुए तो माँ से बोले कि हम लोग यहाँ, हम लोग का जीवन निर्वाह कैसे होगा, हम लोग क्या खाएंगे क्या पिएंगे। माँ बोली घबरा मत, कतरा का झूर तुम लोग काटो और सर्प का रस्सी बनाओ, मैं हला करके बाघ नाद करके दौरी करो, उसमें से जो ही निकलेगा वही तुम लोग का आहार होगा, यानी कि भोजन होगा। दोनों बच्चे बोले ठीक। दोनों बच्चे कतरा का झूर काटे काटते थे, सर्प का रस्सी बना करके मैं हला करके बाघ नाद करके दौरी करते थे, उसमें से झिंगुआ बहरनी चावल निकलता था, बहुत पतला पतला, वही वो लोग खाते थे। यह कहानी मदन राजा को मालूम हुआ। मदन राजा बोले भाई हमारे ही राज में ऐसा काम हो रहा है, हमको पता नहीं है। मदन राजा आए, आने के बाद रहसु गुरु से बोले कि तुम यहाँ किसके बल पर रहते हो बताओ। रहसु गुरु बोले कि यहाँ हम माँ के बल पर रहते हैं। हट पखंडी कहीं का, तुम्हारी माँ कहाँ है, अपने माँ को दिखाओ। आज जब तक हम तुम्हारे माँ को नहीं देखेंगे यहाँ से जाएंगे नहीं। रहसु गुरु तो फेरा में पड़ गए। रहसु गुरु बहुत समझाए कि राजा अभी भी आप मान जाइए, छोड़िए कहा देखिएगा। राजा का तो विनाश का समय आ गया था, तो बुद्धि तो नर्वस हो ही गया था। राजा बोले नहीं दिखाओ, दिखाना पड़ेगा तुम लोग को, नहीं तो तुम लोग को हम जिंदा नहीं छोड़ेंगे। रहसु गुरु माँ को हिंगलाज से चलाए, हिंगलाज से माई कौड़ी कामाख्या, कलकत्ता, पटना, ऐसे रोकते रोकते यहाँ पहुँची। तो भी रहसु गुरु माना किए कि राजा अभी भी मान जाइए, लेकिन राजा माने नहीं। राज हठ और त्रिया हठ, ये दो बहुत बेजोड़ हठ होता है। राजा बोले दिखाओ अब तुम्हारी, अब तुम अपनी माँ को दिखाओ। रहसु गुरु बोले ठीक है घबराइए मत, देख लीजिए, जब नहीं मानिएगा तो देख लीजिए। तो रहसु गुरु को मस्तक उफाड़ करके माँ ने अपने कंगन को दिखाई। जब माँ अपने कंगन को दिखाई तो राजा का तो अंत हो गया, सब सर्वनाश हो गया। लेकिन राजा के यहाँ का एक जो बहू थी वह अपने मायका गई थी, वह गर्भवती थी। माँ एक उन्हीं को नहीं मारी, छोड़ दी, जो कि आज बड़गांव स्टेट जो है आज उन्हीं के जर से चल रहा है। और यहाँ भक्तजन माँ के पास अपने मनोकामना को रख करके आते हैं। हर भक्त को माँ,
आज आज चैत्र नवरात्र है, दूसरा दिन है, माँ के किस रूप की पूजा आज होती है, क्या कहेंगे?
ब्रह्मचारिणी का प्रथम शैलपुत्री चा, द्वितीय ब्रह्मचारिणी, तृतीय चंद्रघंटेति, कुष्मांडेति चतुर्थकम। तो आज माँ का दूसरा रूप है ब्रह्मचारिणी का।
तौर पर ये हमारे साथ पंडित मनोज तिवारी थे, जिन्होंने इस मंदिर के इतिहास के बारे में बताया। और साथ ही आज चैत्र नवरात्र का दूसरा दिन है और ऐसे में जो भी भक्त जो है यहाँ पर सुबह से ही पहुँच रहा है और माँ की पूजा अर्चना कर रहे हैं। मेरे पीछे आप ये तस्वीरें जो देख रहे हैं, ये मदनपुर देवी स्थान की तस्वीरें हैं और भक्त यहाँ पर सुबह से ही लगातार पूजा अर्चना कर रहे हैं और अपनी मन्नतें भगवान से मांग रहे हैं। कुशीनगर से Punjab Kesari टीवी के लिए अनुराग तिवारी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।